इन्होंने आज मुझे CBI बुलाया है थोड़ी देर में घर से निकलूंगा पूरी मानदारी और सचाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छपाना क्या यह लोग बहुत ताकतवर हैं किसी को भी जेल भीज सकते हैं किसी को भी चा रखनी पड़ता बहुत पावरफुल लोग हैं कल से इनके सारे नेता चला चला के कह रहे हैं केजरीवाल को गिरफ्तार करेंगे केजरीवाल को गिरफ्तार करेंगे शायद बीजेपी ने सीबिया को आदेश भी दे दिया है कि केजरीवाल को गिरफ्तार करना है अब बीजे को कुछ नहीं समझते जिसको मर्जी धंकी देते रहते हैं जजों को मीडिया वालों को पत्रकारों को नेताओं को व्यापारियों को द्योगपतियों को सबको धंकी देते फिरते हैं हमारी बात मानो ने तो जेल में डाल देंगे सबको जेल की धंकी देते हैं मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ, अपनी भारत मां से बे इंतहा महबत करता हूँ, जान दे सकता हूँ अपने मुल्क के लिए, मैं दस साल पहले राजनीती में आया, पहले सोचता था मेरा मुल्क इतना पिछड़ा क्यूं है, मेरे लोग इतने गरीब क्यूं है, आजादी के 75 साल भी मेरे युवा बेरोजगार क्यूं है, क्यूं, क्यूं, अब पता चला कि ऐसा क्यूं है, क्यूंकि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं है, हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी है, हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की द भीज देंगे भीज दो जरूर भेजो इससे क्या होगा देश की समस्याइंस दूर हो जाएंगी केज़िवाल को जेल में भेजने से सबको रोजगार मिल जाएगा सबको शिक्षा मिल जाएगी नहीं ना हाँ आपके एहिंकार की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ साल में मैंने दिल्ली के सारे स्कूल ठीक कर दी हैं तीस साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवाने थी तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल नहीं मिला आपको टेंट में एक नकली क्लास बना के फोटो खिचवाने पड़ी आठ साल में मैंने दिल्ली में धेरों महला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया 15 साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं हुआ आठ साल में मैंने दिल्ली में पावर कट खतम कर दी, 24 घंटे बिजली कर दी, बिजली मुफ्त कर दी, 30 साल में आपसे गुजरात में क्यों नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि आपको करना ही नहीं है, आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है, आपकी बला से तो देश जाए भा पिश्टाचार और अपनी पैसे और सक्ता की हवस की वज़े से पर अब भारत रुकेगा नहीं दिल्ली के बाद पूरा देश खड़ा हो गया है एक एक भारते खड़ा हो गया है अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरो का मिशन बन गया है देश के लिए मेरी जान भी हाजिर है मैं शुगर का मरीज हूं एक एक दिन में पचास पचास यूनिट से ज्यादा इंसलिन लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने दस दिन का और एक बार पंद्रा दि का इंशन किया था उस वक्त सभी डॉक्टरों ने कहा कि इतनी शुगर वाला मरीज भूखा रहेगा तो किसी हालत में जिन्दा नहीं बचेगा लेकिन मैं पंद्रा दिन भूखे रहने के बावजूद जिन्दा बच गया किसी के चमतकार से कम नहीं है भगवान मेरे साथ है आप क्यों केजरीवाल भृष्टा चारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोडों रुपए कमा लेता उस नौकरी को लात मारके कई वर्षों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम राजनीती केजरीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार CBI AD बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओँगा आप हम भारत के लोगों को परिशान कर सकते हैं पर अब आप भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन के रहेगा झाल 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 झाल